अब यह ऐसी टीम है जो किसी को भी बीट कर सकती है अगर कोई भी टोनामेंट हो तो आप इनको GL के टीम से ड्रॉप करके चल सकते हैं यह तो सबसे ज्यादा बहतरीन मैच अगर कुछ दिख रहा है तो वो है आपका जॉनी बेस्ट्रो का मैच अप मैं सुधीर आपका अपनी यूटूब चैनल एस क्रिकेड में स्वागत करता हूं तो दोस्तों इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं इंग्लैंड और पाकिस्तान के जो 20 20 मुकाबला खेला जा रहा है उसकी और इस वीडियो में हम बात करेंगे चौथे नंबर मुकाबले की जो की खेला जाएगा ओवल में अभी तक थ्रूआउट दा आईपिल हमने हर एक वीडियो कवर किया है और लास्ट के हर एक वीडियो में मैंने आपको ये बताया कि किस तरीके से आप एक विनिंग टीम बना सकते हैं किस तरीके से आप अपने प्रॉफिट को इंक्रीज कर स इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आपको अपनी टीम बनानी है कि इनकिन बातों का सबसे ज्यादा ध्यान रखना है अगर आप अपनी टीम बना रहे हैं ठीक है डेफिनेटली आप हाई सारे के सारे हाई सेलेक्शन पॉसेंटेज वाले प्लेयर को बि स्टैट्स क्या होने वाले हैं प्लेयर बैटल क्या होने वाले कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए प्रवल दावेदार इन दोनों टीमों की बीच में कौन कौन से रहेंगे फिक्स प्लेयर और टरम प्लेयर कौन से हैं सलेक्शन पॉसेंटेज के कॉर्डिंग जो है किस तरीके से आपको अपनी टीम बनानी ही, सब कुछ इस वीडियो में डिसकर्स होगा, लेकिन अभी IPL के फाइनल के मैच के बाद मैं वीडियो बनाना ती चार दिन थोड़ा बन कर दिया था, उसका एक मेन रीजन था कि अपने आपको थोड़ा री एनरजेटिक करना था, सारी के लिए अभी जरूरी है, चुकि ये जादे जो भी टोनामेंट अभी हो रहा है, ये सब कुछ वर्ल्ड कप को देखते हुए हो रहा है, सारी टीम में अपनी वर्ल्ड कप को देखते हुए अपनी टीम बना रही है, प्लेयर्स को खिला रही है और प्लेयर्स के फॉर् वीडियो बनाने वाला हूँ ठीक है और मैं वो जब बनाऊंगा तो अपने इसी चैनल पर जो है अपलोड करूँगा तो इसलिए अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे शनल को सस्क्राइब कर दीजेगा इस वीडियो को लाइक करेगा और अभी तक अगर टेलिग चैनल मेरा जॉइन हो सकते हैं तेलिग्राम चैनल जॉइन होने का सबसे ज्यादा बेनिफीट बहुत ज्यादा जो है फायदा आपको मिलेगा क्योंकि हर एक इन्फॉर्मिशन में टेलिग्राम चैनल पर अपलोड करता हूँ जैसे कि पिछ रिपोर्ट कैसी है पिछ पर कंटीनिवास आज के मैच में चलेगा यह सब कुछ जो है मैं टेलिग्राम चैनल पर अपने पोस्ट करता हूँ तो जाइए फटाफट टेलिग्राम चैनल जॉइन हो जाइए और आईए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और चीजों को समझने की कोसिस करते हैं सबसे पह फिक्सट ट्रॉम प्लेयर में आपको बताने वाला हूं कि फिक्सट प्लेयर क्गड़ा को साथ रोटेट करके आपको अपनी टीम बनानी आहिं साती सलेक्षंप पॉईसंटेश ते कैसे टीम बनाएंगे ये भी लास्ट में आपको बताऊं तो बने रहेगा इस वीडियो मे के last तक देखिएगा definitely आपको फायदा होने वाला मैं दूसरों की तरह मैं यह डिंगे नहीं मारता हूं कि मैंने करोड उपए जीता है मैं आपको जीता हूंगा यह करूँगा यह चैनल सिर्फ और सिर्फ आपके लिए मदद करने के लिए है अगर मैं टेलिग्राम पे अपने जीती वे अमाउंट पोस्ट करता हूं तो मैं इस वज़े से नहीं पोस्ट करता हूं कि मैं आपको शो करूं कि मैंने इतना जीता है मैं इस वज़े से पोस्ट करता हूं कि हाँ यह जीता जा सकता है अगर आप जो है एक करेक्ट स्टडिजी के साथ चलें आप एक करेक्ट जो आपको loss होने वाला है, आप एक ऐसे player को रखते हैं, जो बहुत जादा high selection percentage का है और वो consistently perform कर रहा है, लगता साथ से आज 6 से 7 matches में तो भी आपका वो loss करा के जाएगा, ये चीज मैं अपने experience से आने वाले या पिछे जो matches गए हैं, उनके data के recording बोल रहा हूं, और आने वाले जो वीडियो होगी ना, उस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल clear तरीके से बता दूँगा, जो कल मैं वीडियो अपलोड करूँगा, उसमें आपको clearly idea चल जाएगा, कि मैं क्यों हर एक वीडियो में अपनी high selection percentage के सारे के सारे player ना लेने की बाते करता रहता हूं, तो आईए start कर करते हैं आज का वीडियो और चीजों को सबसे पहले समझने की कोसिस करते हैं, कि यहां पे जो pitch है उसका मिजास कैसा है, तो भाई यह खिला जाएगा match Oval में, और Oval में खिला जाएगा रात के 11 बजे, ठीक है, रात के 11 बजे Oval लंडन में match खिला जाएगा, इंग्लैंड व वेन्यू के first inning के average score की अगर अब बात करेंगे तो, और normally लोग यह मान के चलते हैं कि यहां पे एक batting track है, लेकिन यह जो pitch है, वो एक, मतलब आप average pitch मान सकते हैं, जहां पे बॉलरों को भी मदद मिलता है, और वहां पे गेदबाजों को भी मदद मिलता है, और खासका swing गेद अगर यहां के stats की बात किया जाया, तो 15 match अभी तक हुए है, बैटिंग first करने वाली team 9 match जीती है, बैटिंग second करने वाली team match 6 match जीती हुई है, 500 से नीचे 4 बार रन बन चुका है, ठीक है, 500 से 179 के बीच में 5 बार, यानि 15 match में लगबग 70% time इन 170 रन से नीचे रन बना हुआ है, 130-180 के बीच में 3 बार रन बना हुआ है, 190 से उपर 3 बार रन बन चुका है, average score की बात करें तो 160 से लेके 180 रन का average score है, highest score की बात करें तो 211 रन highest score है और lowest score की बात करें हम, तो 81 रन 10 wicket के नुकसान पे lowest score देखा गया है, तो अगर normally अगर कल के match के लिए बात करें हम, तो Pakistan अ अगर वही इंग लैंड बैटिंग करती है पहले, तो ये मान के चलिएगा कि 180 प्लस भी इंग लैंड score करके चल सकती है, ठीक है, तो दो possibilities जरूर लेके चलिएगा अपने साथ की एक low scoring वाला match, ठीक है, और एक high scoring वाला match, ये दो possibilities आपको लेके चलना है, जबी भी आप अपन GL की टीम बना रहे है, इतना याद रखे चलिएगा, अब हम बात कर लेते हैं, यहाँ पे खेले गए कुछ matches की, तो ये जो data है, यहाँ पे खेला गया 4 match है, और इन 4 match में 2 match आप देखेंगे, तो high scoring encounter हुआ है, और 2 match आप देखेंगे, तो यहाँ पे low scoring encounter हुआ है, सबसे ज़ हुआ है, और वो भी most of the wicket जो है, spinner होने second inning में लिया, यहाँ भी second inning में, यहाँ भी second inning में, ठीक है, यहाँ first inning में 2 wicket, यहाँ first inning में 3 wicket है, यहाँ पे first inning में 2 wicket है, तो first inning में on average मान के चलिए, कि एक से 2 wicket ही spinner ले पाते हैं, लेकिन second inning में 4 wicket भी ले सकते हैं, तीन wicket भी ले स अब हम बात कर लेते हैं झाद है इस तरीके का कुछ हिसाब किताब रहता दिख रहा है तो किस टाइब के बालर को मिलता है और किस टाइब के बैस्मेन को मिलता है यह चीज़ हम समझ लेते हैं लेफ ताम फास्व थनिंग में सांध्र इंह के तो से में 17 विकेट देखा गया है ठीक है अब हम बात कर लेते हैं इन दोनों टीमों के head to head मुकाबले की तो अभी तक इन दोनों टीमों के बीच में 30 मुकाबले खेलेंगे जिसमें से महज 9 बार जो है पाकिस्तान जीती है और 20 बार जो है आपका इंग्लेंड जीते भी देखी गई है अब हम बात कर लेते हैं इंग्लेंड के थोड़ा possible playing 11 की तो फिलिप सॉल्ट एक तगड़े फॉर्म में थे जॉस बटलर का फॉर्म लास्ट के जो रूट के ठीक है definitely मतलब ये ऐसी टीम है जो किसी को भी बीट कर सकती है अगर कोई भी टोनामेंट हो ठीक है तो इस टीम में बात कर लेते हैं कि कौन starting over balling करता है और कौन death over balling करता है सबसे पहले ballers pick करना सबसे ज़्यादा जरूरी हो जाता है अगर आप अपनी टीम बना रहे हैं तो लास्ट के matches में देखा गया कि starting over में balling करते हैं मूवी नहले पहला तीसरा और पांचवा ओवर रीस टॉपली फेकते हैं दूसरा और चौथा ओवर वहीं जोफरा आर्चर फेकते हैं पांचवा ओवर छठा ओवर ठीक है और डेथ ओवर की बहुत करें तो रीस टॉपली फेकते हैं सुलावा ओवर जॉडन फेकते हैं सतरावा उनीस ओवर और आर्चर फेकते हैं अठावा ओवर सबसे ज्यादा कोई इंपोर्टेंट खिलाड़ी यहां पर हो जाता है तो वह हैं जोफरा और चर ठीक है कल के मैच के लिए अब हम बात कर लेते थोड़ा बैट्समैनों के बैटिंग साइड की और उनके खेले गए मैचेस की तो रीसेंट फॉर्म के अगर बात करें तो थोड़ा सा रेस्ट दे सकते हैं आप जो है फिलिपस वाल्ट के साथ जा सकते हैं हैट टो एड में 28 का एवरेज है वेन्यू पर खेले नहीं है और बहुत तगड़े फॉर्म में इसलिए मैं बोलना हूं कि लगातार दो तीन मैच से इनसे रन बना नहीं है तो इस मैच में की इनिक खेल के दे सकते हैं आपको अब हम बात कर लेते हैं विल जैक की तो लास्ट के मैच में 37 बनाया था उसके पहले 41 बनाया है 26 का एवरेज है हेड टो एड मुकामले में तीन मैच में 87 87 का एवरेज है जील की टीम में आपके लिए एक सेफ पिक होंगे अगर जॉनी ब आपको मैच जिता सकते हैं अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा हैं तो लास्ट के मैच में एक बनाया था 11 पॉसें सेलेक्टन एश्यू है जील के टीम में आप जो है इनको ड्रॉप करके चल सकते हैं मुहिन अली को हम अपनी टीम में लेके चलेंगे लियम लिविंस्टन को मै आप एज़ा जाराउंडर अपनी टीम में रख सकते हैं और मोश्ली जया अलराउंडर नहीं है ज़ा इज़ा डेत ओवर स्पेसलिस्ट के तौर पे आपके टीम में हो सकता है अदर्वाश इनको आपनी टीम से ड्रॉप करके चलिएगा अब बात कर लेते हैं जो फ़रा आर थोड़ा पाकिस्तान के पॉसिबल प्लेंग 11 की तो रिजवान, अयूब, बाबर, आजम और जो है आजम खान, इतिकाज अचा और शादाब खान, इमाद वसीम, शाहिन साफरीदी, हारिस राउफ और जो है मुहमद आमिर, मुहमद आमिर जो है सन्यास ले चुगे थे लेकिन यह सन्यास लेने के बाद फिर से वापस जोइन किये हैं और यह जौदा खेल रहे हैं, अब आम बात करते हैं, थोड़ा स्टार्टिंग ओवर, और डेथ ओवर में यहाँ पे फेके गए बॉलर्स की तो, तो शाहिन साफरीदी फेकते हैं, पहला और चौथा ओवर, इमाद तीसरा और पांचवा ओवर, ठीक है, तो इस तरीके से यह तीनों मिलके आपका पावर प्ले खतम कर देते हैं, अगर वहीं डेथ ओवर की बात करें, तो हारिस रहूफ आ जाते हैं, आमिर आ जाते हैं, और अफ्रीदी आ जाते हैं, और यहाँ पे सबसे ज़्यादा कोई इ आइन सा अफ्रीदी हैं, और यह स्टार्टिंग ओवर में एक से दो विकेट तो लेते ही लेते हैं, अगर यहाँ इनको विकेट नहीं मिलता है, तो यह डेथ ओवर में बहुत ज़्यादा खतरनाक बनके एक आद दो विकेट चटका लेते हैं, अब हम बात कर लेते हैं और पर आपको अपनी टीम में दिखते हुए नजर आएंगे, तो अगर आपको अपनी ट्रंप लेर रखना है, तो डेफिनेटली आप इनको ट्राइ करके चल सकते हैं, वहीं अगर रिजवान की बात करें तो लास्ट की मैच में देखिए जीरो रन बनाया था, इस मैच में डेफिनेटली ये चलने वाले हैं, head to head की बात करें तो एक क्या one coverage है, यहाँ पर इनको इनके सामने खेलना इनको बहुत पसंद रहिए इनके सामने खेलना, तो डेफिनेटली आप इनको ट्राइ करके चल सकते हैं, बाबाराजम की बात करें तो भाई, मतलब हर मैच में लग आप रखेंगे, तो captain या voice captain भी आप इनको बना के चलिएगा, तो मैं साथ-साथ captain और voice captain भी बताते हुए आपको चल रहा हूँ, जैसे कि आप अपमी team बनाया तो definitely आप इनको consider करके चल सकते हैं, बाकी final team आपको मेरे telegram channel पे मिल जाएगी, तो definitely telegram channel मेरा join हो जाएगा दोस्त इत्ती चचा का जो order है वो बहुत नीचे आता है, लेकिन अगर ये आप assume कर लिए हैं कि पाकिस्तान जो है, का top order नहीं चलेगा, top order अगर नहीं चला, ठीक है, top order नहीं चला तो definitely आप इत्ती चचा के साथ जा सकते हैं, otherwise इत्ती चचा को भी discard करके चल सकते हैं, drop करके चल सकते सादाब की बात करें, तो as a batsman इनको इनके साथ run बन नहीं रहा है, और as a baller इनको विकेट यहाँ पर मिल नहीं रहा है, definitely ये struggle कर रहे हैं, ठीक है, तो आप इनको GL के टीम से drop करके चल सकते हैं, इमाद वसीम की बात करें, तो ये starting order हम फेकते हैं, और 1-2 विकेट हर मैच में देखा गया, इनको मिलते हुए, तो अगर आप इमाद वसीम को ले रहे हैं, तो definitely आप इनको safe pick होंगे, बट अगर आप सादाब को लेके चलने हैं, तो आप इनको भी captain या voice captain बना के चलिएगा, क्योंकि अगर ये बंदा विकेट लेता है, तो ये 2-3 विकेट से कम नहीं ल देखते हैं, तो यहां भी आपको 1-2 विकेट नजर आता हुआ, दिखेगा, शाहिन साफरीदी के खाते से, अगर हरी स्त्राओव की बात करें, तो 49% selection ratio है, रिसेंट फॉर्म की बात करें, तो 2 विकेट लास्ट के मैच में लिए था, उसके पहले 1 विकेट है, उसके पहले 0 विकेट है, जिरो विकेट है, जिरो विकेट है, डेफिनिटली आप इनको GL के टीम से ड्रॉप करके चल सकते हैं, मुहमद आमिर की बात करें, तो इनके मतलब कुछ कहा नहीं जा सकता है कि यह क्या कर लेंगे, लेकिन यहां पे अभी तक इनको विकेट मिलता हुआ दिखा नहीं है, तो डेफिनिटली आप GL के टीम में मुहमद आमिर को ड्रॉप करके चल सकते हैं, तो यह सारा एनालसिस रहा मेरी तरब से अभी तक इन दोनों टीमों के बीच में, और यहां पे कोई इंपक्ट प्लेयर का कोई रूल नहीं है, तो यहां पे थोड़ा और इजी हो जाएगा, हमें जो है, वो प्रेडिक्टेट जो हमारे ख्वाब है, एक करूर जीतेने का, वो थोड़ा आसान हो जाएगा, क्योंकि वहां से दो प्लेयर आपके कम पड़ते हैं, वहां पहले आईपिल में हम 24 प्लेयर के साथ अपनी टीम बनाते थे, यहां पे हम 11 प्लेयर क लेते हैं थोड़ा प्लेयर बैटल की, तो जॉस बटलर को हारीस राउफ ने तीन मैच में दो बार और सादाब को तीन मैच में एक बार आउट किया है, फिलिप सॉल्ट की बात करें, तो हारीस राउफ ने चार मैच में तीन बार और इमाद वसीन ने इनको एक मैच में एक skill है वर्यूक की बात करें तो साधाब खान ने इनको तीन मैंच में दो तो ऑनी सबसे जादा बहतरी मैचप तो वो है आपका ज।नी बेस्टो का मैच आप ये बहुत खतरनाक है फिलिप सॉल्ट का भी मैच अप बहुत खतरनाक दिख रहा है ठीक है तो आप ये दोनों चीजों को consider करके चल सकते हैं अब हम बात कर लेते हैं जो है आपके पाकिस्तान के मैच अप कि तो भाई इमार रिजवान को आदिल लशीद ने वस्ट मैच में के दो बार आउट किया प्रेज आपके तो तो चार मैच में, 11 मैच में, चार बार आदिल रशीद ने इनको आउट किया है, लेकि स्पीनर पर थोड़ा फसते हैं, यह नॉबली हमने देखा है, अब हम बात कर लेते हैं, जो है, फकर जमान की, तो फकर जमान मुहीन अली ने इनको पांच मैच में तीन बार, और जो है, अदिल रशीद ने इनको चार मैच में एक बार आउट किया है, जमान खान की बात करें, तो आचर ने इनको एक मैच में एक बार आउट किया है, इत्ती चचा की बात करें हम, तो रीस टॉपनी ने इनको दो मैच में एक बार आउट किया, तो यह प्लेयर बैटल रहा, बाक प्लेयर को रखना है यहां पे आपको मिल जाएंगे 1,2,3,4 करके कुछ लिस्ट मिल जाएगी यहां पे भी आपको 1,2,3,4 करके लिस्ट मिल जाएगी यहां पे भी आपको 1,2,3,4 करके लिस्ट मिल जाएगी यहां पे भी आपको 1,2,3,4 करके लिस्ट मिल जाएगी यहां पे यह बिल्कुल fix amount है, अगर यहां से आप थोड़ा उपर नीचे कर रहे हैं, चार प्लेयर ले रहे हैं, तो यहां से definitely आप तीन प्लेयर लेके चलिएगा और यहां से चार प्लेयर तो लेना ही लेना है, तो यह कुछ structure आपको follow करके चलना है, चार चार तीन का या चार तीन चार का, ठीक है, तो I hope कि यह सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं, अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा fix player और trump player की, तो fix player में आपको देखिए, जौस बटलर, बाबर, विल जैक, इमादवसीम, आफरीदी और री स्टॉपली है, वहीं अगर trump players की बात करें तो henry blue और जो है और team बना सकते हैं, उपर नीचे कर सकते हैं, shuffle कर सकते हैं, ताकि आपको एक player of thought और keen player को लेना है, वो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है, मेरी final team में कौन-कौन से होंगे, वो उसके लिए आपको telegram channel join कर लेना है, तो जाइए फटा-फट telegram channel join कर लिजे दोस्तों, और आज की वीडियो में इतना ही, अगर कोई improvement का chance है, अगर आप चाते हैं कोई और data add करना, तो definitely comment section खुला हुआ है, comment section में जरूर जो है, comment करिएगा, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, तो भी comment section खुला हुआ है, पटा-फट जाईए, और comment section में जो है, शान्दार जब करें, आपका आप लिख सकते हैं, ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, जै हिन!